कि नमस्कार दोस्तों मैं विक्रम रावत आज फिर आपके साथ एक नए वीडियो लेकर आये हूं जिसमें हम 21 नवंबर 2020 के करन्ट अपियर की कुछ सब्सक्राइब करने से अविस्ताइब निलंबित कर दिया है उप्षन युएई कुएट साओधी आरप या अमेरिका तो ये हैं दोस्तों युएई जो सयुक्तराव अमिरात हैं उसने पाकिस्तान सहीद 12 देशों के आगंतु को को विजिट विजा जारी करने पर अइस्थाई तोर पर रिलंबित कर दिया है दोस्तों कोरोना के जो संक्रमन बढ़ने की कारण जो देश हैं 12 उन देशों में जो क कोरोना का संक्रमन लगातार बढ़ रहा है तो जिस कारण युएई सरकार ने वहां से दूसरे देशों से आने वाले लगभग भारा देशों से जो वहां के आगंतुक आने वाले हैं उनको विजिट विजा जारी करने पर अइस्थाई तोर पर निलंबित कर दिया है इसके अपने वहावे बोईंग हुआईवे या इंडियन एरलाइन्स गोस्तों सबसे इंपोर्टन क्यूशन यह और इसका आंसर है बोईंग गोस्तों बी जो अपना आंसर है बोईंग पोईंग के अनुसर भारत को अपना नोवा बोईंग पी-81 निग्राणी विमान जो है बोईंग एरिस्पेस कंपनी से प्राप्त हुआ है इसके बाद देखेंगे नेक्स्ट क्यूशन जिस देश की अधालत ने जेयोडी चीप हापिर सईद को 10 साल की सजा सुनाई है दोस्तों जो आतंगवादी है हापिर सईद उसको किस देश की अधालत ने जो है 10 साल क सबसे जो सरवोच्च अधालत पाकिस्तान की उसने जो जेड यू चीप जो हापिर सही देश जो आतंगवादी है उसको 10 साल की सजा सुनाई है तो इसका अंसर दोस्तों भी बिल्कुल राइट आंसर के लिए दोस्तों इसके बाद देखेंगे नेक्स्ट क्यूशन सरकार को विवाद से विश्वाद यस्कीम के तहत कूल ज तनी कर राशी प्राप्त हुई है दोस्तों important question यह है और question है सरकार को विवाद से विश्वाद स्कीम है उसके तहत कुल कितनी कर राशी प्राप्त हुई है इसके बाद देखेंगे next question next question जो है भारत के सर्वोची जायलाई ने अभी हाली में कि इस मामले में केंद्र सरकार के लिए संब्द्र राज्य की सहमति को अनिवाईरिक कर दिया है option है CBI शेत्राधिकार या राज्य शेत्राधिकार केंद्र शेत्राधिकार या इन में से कोई नहीं दोस्तों बहुत important question और इसका अंसर है CBI शेत्राधिकार दोस्तों CBI शेत्राधिकार है उस मामले में भारत के सर्वोची जाय लेने हाली में केंद्र सरकार के लिए एक संब्द्र राज्य के सहमति को अनिवाईरिक कर दिया है इसके बाद देखेंगे नव निर्माची सत्रवी बिहार विदानसवा के प्रोटेम स्पीकर के तोर पर किसने शपत ली दोस्तों बहुत इंपोर्टेन क्यूशन और क्यूशन देखेंगे नव निर्माची सत्रवी विभार विधार विदानसवा के प्रोटेम स्पीकर के तोर पर किसने शपत ली ओप्शन जितनराम मांजी राबडी देवी सुशि भीईार विधान सवा나मा के जो प्रोंटे में स्पीकर के रूप में प्रदान मंत्री इंदिन्यागाण्दी कीहनति जब बें जाती है प्रधान मंत्री जो भारत की लगभग 15 साल प्रधान मंत्री रही श्री मती इंदिरा गांधी तो उनके जो जन्म दिवस यानि जैनती पर जो है 17 नवंबर या 15 नवंबर तो यह होगा दोस्तों 19 नवंबर 19 नवंबर को जुए विश्व शोचालय दिवस के रूपे मनाया जाता है तो दोनों ही दोस्तों बहुत इंपोर्टेंड जिस दिन भारत की पूर प्रधान मंत्री इंदिरा गांधी का जन्म दिन है उसी दिन विश निर्मानताओं में से जिसने दावा किया है कि इसकी वेक्सिन इसकी कोविट 19 वेक्सिन पिचाणू प्रतिशत प्रभावी है उप्षन भारत बायोटेक फाइजर या एस्ट्रोजेनेका या सिरम इस्टुटूट तो यहां पर होगा दोस्तों भी पी जो है फाइजर तो ज वेक्सिन निर्माता है उसने गावड 19 वेक्सिन का पिचाणू प्रतिशत प्रभावी होने का दावा किया है इसके बाद देखेंगे नेक्स्ट क्यूस्यन सरकार जिसने मास्क नहीं पहनने के लिए 2000 रुपई तक जुर्माना लगाया है तो उप्षन दिल्ली ठरियाना पंजाब या उत्तरप्रदेश तो यहां पर अंसर होगा दोस्तों दिल्ली जो दिल्ली राज्य सरकार है उन्होंने जो कोरोना के लगातार बढ़ते मामलों के का यहां पर 2000 रुपई तक बिना मास्क के गुमने पर जुर्माना लगाया है तो इंपोर्टन है दोस्तों और जहां पहले जो यहां पर जुर्माना था तो वह 500 रुपई था जो बढ़ा कर जो वहां की सरकार ने बढ़ा कर 2000 रुपई तक कर दिया है तो कैसा लगा दोस्तों आपको वीडियो अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दे कमेंट कर दे शेर कर दे थैंक्स पर वचिंग मिलते हैं ने अपडेट के साथ